Hello students, so welcome back to channel Study Milan. ये काफ़ी ज़्यादा Important questions के मैसेजेस और काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे, सर जो Important question है सॉलिड स्टेट न्यूक्लियर फिजिक्स का वो सर हमें करा दीजिए। तो अभी मैं आपको Important questions करा रहा हूँ जो कि आपकी बीएससी फाइनल ईयर की फिजिक्स है वैसे, लेकिन आप सेमेस्टर आ जाएँ तो कोई सी भी हो सकती है। और जिस टॉपिक के बारे में आज हम जो बात करने वाले हैं वो हमारा गाइगर मूलर गणक, ठीक है। ये बेसिकली थ्योरेटिकल है, पूरा थ्योरेटिकल है और आएगा तो लॉन्ग क्वेश्चन में आएगा जो कि दस नंबर का आपका आएगा, ठीक है। कुछ आपके सेमेस्टर वाइज हुआ तो सिक्स का या एट भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम मार्क्स टेन मार्क्स का आपका ये पूछा जाएगा। तो किस टाइप से आएगा, देखो गाइगर मूलर गणक की संरचना तथा कार्यविधि की गणना कीजिए। तो इसे द्रुत शीतलन युग किस प्रकार बनाया जाता है, तो देखो समझेंगे आंसर क्या है हमारा। कम आयनन क्षमता वाले नाभिकीय कणों तथा विकिरणों के संसूचन के लिए सन उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ये दो तीन पॉइंट ऐसे होते हैं ना, इनको आप डार्क करके लिखेंगे और या ब्लैक पेन से इसको लिखेंगे। जब एग्जाम लिख रहे होंगे ना इसको ब्लैक से ड्रॉ करके लिखेंगे। तो यही कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जो आपको मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे दिलाते हैं। तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में गाइगर तथा मूलर ने इस गणक की खोज की। इसका संक्षिप्त नाम क्या है, gm counter है, gm counter. तो देखो संरचना समझते हैं इसकी। पहले संरचना में आपको एक फिगर समझाना होगा, पहले समझते हैं। ये आपका चित्र है, इसमें हम क्या करते हैं, कांच की नली लेते हैं। कांच की नली में एक तांबे का खोखला बेलन होता है, ठीक है। यहाँ से हम विकिरण शुरू होता है। ये हमारी क्या है, एक बैटराइज है, हमने इलेक्ट्रिकल्स को क्या है, उच्च विभव स्रोत हमने यहाँ पे दिया है, जिसको माइनस और प्लस पॉइंट हो जाएंगे, कि एक हज़ार वोल्ट का हमारा ये है, ठीक है। ये हमारा कोई भी मॉडल सी है, तांबे का खोखला बेलन है, ये टंगस्टन का तार इसमें प्रचलित है। ये आर आर आपका विभव हो गया जो वन मेगा ओम है। आर ई आपका एक कोई भी पॉइंट हो गया, ओके। ये आपका प्रवर्धक तथा गणक हो गया। तो इस टाइप से आपको ध्यान है और ये आपके एक नीचे अर्थिंग हो जाएगी। तो इस टाइप से आपको इस शो को करना है चित्र के लिए। चित्र बहुत ही आसान है, बस आपको ये पॉइंट्स पर ध्यान रखना है, दो पॉइंट्स पर, ठीक है। बाकी आपको सेम इस टाइप से बनाना है। फिगर बनाएंगे आपको मैक्सिमम मार्क्स यहाँ से मिलेंगे। देखो समझते हैं इस चित्र में क्या है। देखो चित्र में gm counter की संरचना दी गई है। इसमें कांच की नली के अंदर तांबे का एक खोखला बेलन सी है, तो उसके अंदर तांबे का है वो खोखला बेलन आपका एक सी है जो कैथोड का कार्य करता है। किसका, कैथोड का। बेलन के अक्ष पर एक पतला टंगस्टन का तार ए एनोड का कार्य करता है। तो जो पूरा खोखला बेलन है वो कैथोड का, और जो उसके अंदर तार है वो किसका कार्य करता है, एनोड का कार्य करता है। नली में अल्पदाब लगभग दस सेंटीमीटर पारे के दस सेंटीमीटर पारे पर आर्गन या नियॉन गैस भरी होती है। जो अंदर एनोड का कार्य कर रहा है उस नली में, उसमें क्या आर्गन गैस भरी होती है उस नली में, कौन सी, आर्गन गैस। तथा इसके साथ हेलोजन गैस की अल्प मात्रा मिश्रित रहती है। तो उसके साथ में क्या हेलोजन गैस जैसा आपका मेथोन ठीक है, जो तीव्र शीतलन एजेंट का कार्य करती हैं, जैसे क्या है, तीव्र एजेंट शीतलन का कार्य करती हैं। बेलन तथा अक्षीय तार के मध्य उच्च विभव स्रोत व श्रेणी क्रम में एक उच्च प्रतिरोध आर लगा होता है। तो उनके मध्य में क्या होता है, एक अक्षीय तार के मध्य उच्च विभव स्रोत व श्रेणी क्रम में एक उच्च प्रतिरोध आर लगा होता है। प्रतिरोध आर के सिरों पर अत्यंत उत्पन्न विभवांतर को सी आर परिपथ द्वारा प्रवर्धक व गणक को भेज दिया जाता है। प्रवर्धक और गणक आपका लास्ट में जो है बॉक्स बना हुआ है। इसकी कार्यविधि क्या है, कार्यविधि समझते हैं। जब कोई आयनकारी कण गाइगर मूलक नली में प्रवेश करता है तो वह नली में भरी गैस को आयनित करता है। ये इसकी कार्यविधि क्या करते हैं, उसमें हम कोई भी क्या करते हैं, कोई आयनकारी कण गाइगर मूलक नली में प्रवेश करता है तो वह नली में क्या भरी गैस को आयनित कर देता है, जिससे धनायन व इलेक्ट्रॉन उत्पन्न हो जाते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉनों के विशेष आकार के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र त्रिज्यीय हो जाता है तथा इस एनोड तार के निकट सर्वाधिक परिवर्तन होता है। तो जब कोई आपको उत्पन्न हो जाए इलेक्ट्रिकल्स में तो क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र त्रिज्यीय हो जाता है और एनोड तार के निकट सर्वाधिक प्रबल होता है। ओके, आरोपित विभवांतर अत्यधिक होने के कारण इलेक्ट्रॉन गैस परमाणुओं को उत्तेजित अवस्था में पहुंचा देती है। तो जो आरोपित हमने विभवांतर उस पर आरोपित किया है अत्यधिक होता है, वो हमारा क्या है, ज़्यादा करते हैं, एक हज़ार वोल्ट का करते हैं। इसके कारण इलेक्ट्रॉन गैस जो है परमाणु को उत्तेजित अवस्था में पहुंचा देती है तथा इस कारण परावैंगनी विकिरण उत्पन्न हो जाता है। किस कारण हमारे ये देखो कुछ पॉइंट है, इस कारण परावैंगनी क्या है विकिरण उत्पन्न हो जाता है। परावैंगनी विकिरण वैद्युत उदासीन होने के कारण सभी दिशाओं में आ जा सकते हैं तथा एवलांच संपूर्ण नली में फैल जाता है। आपने एवलांच भंजन के बारे में पढ़ा होगा, सेम वही है। इस अवस्था में कुल उत्पन्न आयनों की संख्या आपतित आयनकारी कण द्वारा उत्पन्न देखिएगा उत्पन्न आयनों की प्रारंभिक संख्या पर निर्भर नहीं करती। इलेक्ट्रॉन हल्के होने के कारण अत्यंत अल्प समय में एनोड पर पहुंच जाते हैं, परंतु धनायन भारी होने के कारण धीमी गति से चलते हुए कुछ समय के लिए एनोड के चारों ओर एकत्रित हो जाते हैं। दोबारा समझो, इलेक्ट्रॉन आपका हल्का होता है, वो हल्के होने के कारण अत्यंत अल्प समय में एनोड पर पहुंच जाता है जब का एक तार है, परंतु धनायन भारी होने के कारण धीमी गति चलते हुए कुछ समय के लिए एनोड के चारों ओर एकत्रित हो जाते हैं। ठीक है, जैसा आपने कोई भी भारी करना है तो क्या है, वो कैथोड की जो आपकी नली है उसमें बैठ जाते हैं और चारों ओर का एकत्रित हो जाते हैं। इससे एनोड के चारों ओर वैद्युत क्षेत्र घट जाता है तथा आयनीकरण प्रक्रिया रुक जाती है अतः और आने वाला पल्स जो है, ठीक है, जो आपकी आ रही है गैस, वो आपकी अपेक्षित नहीं होती है। ठीक है, तो इसमें आपका एक पॉइंट और जोड़ दिया गया है द्रुत शीतलन वाला। ये आपका शॉर्ट में पूछा था द्रुत शीतलन क्या है। तो क्रमिक एवलांची प्रवर्धनों के कारण गणक द्वारा तेजी से आने वाली पल्सों की गिनती, जो आपकी तेजी से आने वाली पल्स है, जो गैस हम उसमें ड्रॉ कर रहे हैं, करना असंभव है। जो उसकी जो पल्सेस है उसको क्या है, उसकी गिनती करना क्या है, असंभव है, अतः क्रमिक एवलांची प्रवर्धन क्रिया को रोका जाना आवश्यक होता है। ठीक है, अगर हमने प्रक्रिया नहीं रोकी तो क्या सब जो आपके पॉइंट्स हैं वो एनोड पर के नीचे बैठ जाएंगे। इसके लिए अपनाई गई विधि द्रुत शीतलन विधि कहलाती है। इतना ही आपका द्रुत शीतलन में था। आप इसमें शॉर्ट में भी और लॉन्ग में इसको जरूर लिख के आएं, ये आपका इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बाकी वीडियोज़ मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा जो आपने वीडियोज़ की। अगर आपको पसंद है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो शेयर कर दें, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है, तो आपके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको अभी करा रहा हूँ। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को जरूर शेयर कर दें। बीएससी मैथ्स फिजिक्स यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ।